Hi guys, good morning all of you. आज हम इस वीडियो में एक महत्वपूर्ण अपडेट लेकर के आए हैं और ये अपडेट उन कर्मचारियों के लिए है जो UPPCL में टीजी टू के पद पर कार्य कर रहे थे और उनको विभाग ने जो आपका कोटा होता है चालीस परसेंट और eight point three three percent के अंतर्गत उनको जेई पद पर प्रमोट करने के लिए एक लिस्ट जारी की थी और उसके बाद फिर उनको डिस्कॉ डिस्कॉम अलॉटमेंट भी हो गया था और जिनको UPPTCL डिस्कॉम मिला था, अर्थात Uttar Pradesh power transmission corporation limited discom allot हुआ था, उनके लिए ये वीडियो खास कर है कि उनको यहाँ पर जोन लिस्ट जारी कर दी है ट्रांसमिशन ने। और जोन लिस्ट मैंने एक वीडियो कल और बनाया था जिसमें दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड ने भी अपनी जोन लिस्ट जारी कर दी थी, उसका भी मैंने वीडियो बना दिया है। उसका लिंक मैं पीडीएफ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जहां से आप उस वीडियो को देख पाएंगे और उसका पीडीएफ का लिंक आपको वहीं मिल जाएगा उस वीडियो में ही। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दीजिए और यदि आप नए हमारे चैनल पे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे तो इसमें आप देख पा रहे होंगे Uttar Pradesh power transmission corporation limited ने ये अपना 22 अप्रैल को लिस्ट जारी किया था और यहाँ उन्होंने बताया भी है कि सात चार दो हज़ार बाईस द्वारा Uttar Pradesh power transmission corporation limited को आवंटित जो अवर अभियंता थे उनका उन्होंने जोन लिस्ट ये जारी कर दिया है। और यहाँ आप देख पा रहे होंगे, देखिए ये तो आपका सीनियरिटी नंबर है, यहाँ आपका नाम है और नीचे उन्होंने डेट ऑफ बर्थ भी देखी, एक पिताजी का नाम आपका, यहाँ आपका होम जिला क्या है, होम डिस्ट्रिक्ट क्या है और फिलहाल प्रेजेंट में आपकी पोस्टिंग कहाँ है वो यहाँ पे दे रखा है और आगे प्रमोशन के बाद आपको कौन सा यूनिट मिला है या आपको जोन मिला है वो आपको यहाँ पे इन्होंने अलॉट किया है। तो ये फॉर एग्जांपल के लिए अरविंद कुमार हैं, इनका डेट ऑफ बर्थ चार बारह उन्नीस सौ सतासी है, इनके पिताजी का नाम राम सिंह और ये बिजनौर ज़िले से बिलोंग करते हैं और इनकी फ़िलहाल जो पोस्टिंग है टी जी टू पद पर वो पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड में है, मेरठ में है ये। और प्रमोशन के बाद जेई पद पर जाएंगे ये तो इनको जो है ये आपको मिला है लखनऊ जोन मिला है, ठीक है, लखनऊ जोन मिला है। अब इसी प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपको कौन सा यहाँ पर जोन मिला है, आप पूरी जानकारी यहाँ से देख करके देख सकते हैं। यहाँ आप देख रहे होंगे ये केवल पंद्रह कैंडिडेट हैं जो ट्रांसमिशन में चालीस परसेंट कोटे के अंतर्गत इनको प्रमोट किया गया है।
और ये आगे जो लिस्ट देख रहे हैं आप, ये 8.33 कोटे के अंतर्गत है। इसमें भी देख रहे होंगे आप, ये 16 क्रमांक से शुरू किया गया है और ये 30 है टोटल, यानी टोटल आपके पंद्रह थे आपके 40% कोटे के अंतर्गत और 15 ही आपके 8.33% कोटे के अंतर्गत। टोटल यहाँ ट्रांसमिशन में 30 टी जी टू को जेई पद पर नियुक्त किया गया है, उनको ये आपका जोन अलर्ट हो गया है। और इसके बाद तो इसके बाद आपका ये जोन अलर्ट हो गया। अब जोन के बाद आपका नेक्स्ट जो प्रोसेस होगा वो क्या होने वाला है, मैं आपको इसी वीडियो में जानकारी दे देता हूँ कि जैसे ही जोन आपका अलर्ट हो गया, अब आपकी जो है ये जोन से जोन में आपके सर्किल ऑफिस होती हैं, अब चाहे दो हो या तीन हो या एक ही हो, वो अलग डिपेंड करता है। तो जोन से आपकी जो है ये लिस्टें डिवाइड की जाएंगी सर्किल ऑफिसों में, यानी आपको सर्किल अलॉट किया जाएगा। अब सर्किल अलॉट हो जाएगा, उसके बाद फिर आपका जो है डिवीज़न अलॉट होगा। और जैसे ही डिवीज़न अलॉट हो जाता है तो उसके बाद डिवीज़न अलॉट होने के बाद आपका सब स्टेशन अलॉट होगा और वो सब स्टेशन अलॉट होते ही आपको जो है वहाँ डिवीज़न में ज्वाइनिंग लेनी पड़ेगी, वहाँ योगदान आख्या देनी पड़ेगी, आप उसमें ज्वाइन हो जाएंगे। तो ये कुल मिलाकर के ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है आपके लिए, बस आपका जोन के बाद सर्किल ऑफिस की लिस्ट जारी होनी है, एक डिवीज़न लिस्ट जारी होनी है, उसके बाद आपकी वहाँ पर ज्वाइनिंग डिवीज़न में हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए, जिससे सबको जानकारी हो जाए कि उनका जोन लिस्ट जारी हो गया है। अब जोन लिस्ट के बाद धीमे धीमे आपकी सर्किल लिस्ट भी जारी हो जाएगी और आपका डिवीज़न लिस्ट भी जारी हो जाएगी, आपकी फिर ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो ये जानकारी आपको मिलती जाए, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.